नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से इनकार। जमीन घोटाले में ईडी की ओर से जारी समन के खिलाफ दायर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई से इनकार कर दिया है। अदालत ने सोरेन की अपनी बात हाई कोर्ट में रखने को कहा है। सोमवार को जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस बेला एम त्रिपाठी की अदालत ने यह निर्देश दिया। इसके बाद सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट में दायर अर्जी वापस ले ली है। बता दें, हेमंत सोरेन ने ईडी की समन को चुनौती दी थी और पीड़क कार्रवाई नहीं करने के लिए निर्देश देने का आग्रह सुप्रीम कोर्ट से किया था। ईडी जमीन घोटाले के मामले में सीएम को चार समन कर चुकी है। याचिका में हेमंत ने कहा था कि ईडी ने उन्हें पहले अवैध खनन के केस में समन जारी किया था। वे ईडी के समक्ष हाजिर हुए और बयान दर्ज कराया। अपनी व परिवार की संपत्तियों का ब्यौरा दिया है। उनकी और परिवार की सारी संपत्ति आयकर में घोषित है। जयराम महतो की सभा में उमड़ी भारी भीड़। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति की ओर से रविवार को टाटी सिलवे के ईईएफ मैदान में बदलाव संकल्प सभा का आयोजन किया गया। इसमें 1932 खतियान की मांग को लेकर चर्चा में आए जयराम महतो को सुनने को भारी भीड़ उमड़ी। सभा के दौरान जयराम ने राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने उपस्थित लोगों से कहा है कि आप सरकार को बता दीजिए कि आप भाड़े पर नहीं आए हैं। जनता ने ये ठान लिया है कि अब परिवर्तन होकर रहेगा। जल जंगल जमीन के नाम पर अब राजनीति की दुकान नहीं चलेगी। खनिज हमारा, जमीन हमारा, संपत्ति हमारी, लेकिन नौकरी बाहरियों को ये अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। बता दें, झारखंडियों के लिए सरकार को कानून बनाना होगा। 1932 के नाम पर यहाँ भी भोली भाली जनता को ठगा जा रहा है। झामुमो, बीजेपी और कांग्रेस जनता को मूर्ख बना रही है। स्थानीय नीति नियोजन नीति में 60-40 वाली नीति लाकर खुले तौर से बाहरियों को नौकरी में आमंत्रण भेजा जा रहा है। जयराम ने कहा है कि सीएनटी एसपीटी एक्ट कानून की धज्जियां उड़ाकर जमीन की लूट मची हुई है। कुर्मी आंदोलन को लेकर 20 सितंबर से प्रभावित हो सकती है ट्रेनें। कुर्मी समाज को आदिवासी यानी अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने की मांग पर एक बार फिर यह समाज आंदोलन की तैयारी कर रहा है। कुर्मियों ने इस बार अनिश्चितकालीन रेल चक्का जाम करने की चेतावनी दी है। इसकी वजह से दक्षिण पूर्व रेलवे में रेल यातायात बुरी तरह से प्रभावित होने की आशंका बढ़ गई है। Jharkhand, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा से चलने वाली ट्रेनें सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगी। इसलिए दक्षिण पूर्व रेलवे ने Jharkhand, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तीनों राज्यों के मुख्य सचिव को पत्र लिखकर कुर्मियों की मांगों पर विचार करने और उन्हें मानने का आग्रह किया है। दक्षिण पूर्व रेलवे की ओर से राज्यों को कहा गया है कि कुर्मियों के आंदोलन से रेलवे का कोई लेना देना नहीं है, फिर उनकी मांगों की वजह से लाखों रेल यात्री क्यों परेशान हो।
साथ ही इससे रेलवे को भी भारी आर्थिक नुकसान होता है। अतः राज्य सरकारें आपस में मिलकर आंदोलनकारियों के साथ वार्ता करें और इस आंदोलन को शुरू होने से पहले कोई हल निकालने की सकारात्मक पहल करे। Jharkhand में दो दिन आंधी तूफान के साथ बारिश का अलर्ट। Jharkhand और छत्तीसगढ़ में मौसम खराब होने वाला है। मौसम विभाग ने इन दोनों ही राज्यों में 20 और 22 सितंबर को आंधी तूफान के साथ भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। आईएमडी की ओर से साझा किए गए ताज़ा अपडेट के मुताबिक Jharkhand में 20 और 22 सितंबर को व्यापक रूप से हल्की से मध्य बारिश होगी। इस दौरान कुछ जगहों पर आंधी तूफान के साथ बिजली गिरने की चेतावनी जारी की गई है। वहीं छत्तीसगढ़ के अधिकांश हिस्सों में 20 से 22 सितंबर के दौरान व्यापक रूप से मध्यम बारिश की संभावना है। कुछ स्थानों पर तेज हवाओं और वज्रपात के साथ भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की ओर से जारी ऑल इंडिया वेदर बुलेटिन में कहा गया है कि एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी पर स्थित है। इसके प्रभाव से अगले 48 घंटे के दौरान उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी और इसके आसपास के निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। कुर्मी आंदोलन से पहले Ranchi से चलने वाली ट्रेनें रद्द। Jharkhand, पश्चिम बंगाल एवं उड़ीसा के कुर्मियों का आंदोलन शुरू होने से पहले ही Ranchi से चलने वाली ट्रेनों के रद्द होने का सिलसिला शुरू हो गया है। 18 सितंबर को अठारह एक सौ दो जम्मू तवी टाटा नगर एक्सप्रेस ट्रेन को रद्द कर दिया गया, जबकि तेरह तीन सौ बावन अल्लापुझा धनबाद एक्सप्रेस ट्रेन अपने निर्धारित मार्ग की बजाय बदलते हुए मार्ग Ranchi टोरी के रास्ते गई। वहीं दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi मंडल की ओर से सोमवार को यह जानकारी दी गई। मुख्य जनसंपर्क पदाधिकारी ने बताया है कि इसके अलावा भी कई ट्रेनों को रद्द किया गया है, हालाँकि इसकी वजह कुछ और है। उन्होंने बताया है कि सिकंदराबाद मंडल में विकास कार्य की वजह से Ranchi रेल मंडल से होकर चलने वाली कई ट्रेनें प्रभावित रहेंगी। गेतलसूद डैम में ऑक्सीजन की कमी से मरी मछलियाँ। गेतलसूद डैम में मछलियों की मौत के कारणों की जांच रिपोर्ट तैयार हो गई है। विभागीय मंत्री बादल पत्रलेख के निर्देश के बाद सोमवार को जिला मत्स्य पदाधिकारी ने विभाग को रिपोर्ट सौंप दी है। जिला मत्स्य पदाधिकारी ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि चार केज में करीब छः से सात हजार मछलियों की मौत हुई थी। मछलियों की मौत पानी में ऑक्सीजन की कमी की वजह से हुई है, जबकि पानी में पीएच मान, नाइट्रेट और अन्य आवश्यक उचित मात्रा में पाए गए हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि बारिश के मौसम में बादल छाए रहने की वजह से पानी में ऑक्सीजन कम हो जाता है, इसी वजह से यह घटना हुई है। रिपोर्ट में बताया गया है कि समिति के सदस्यों को बीज और फीड उपलब्ध करा दिया जाएगा। साथ ही ऐसी स्थिति में नियमानुकूल ध्यान देने की बात कही गई है।
तेलंगाना विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने झोंकी ताकत। कांग्रेस ने आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियाँ तेज कर दी है। खासकर तेलंगाना के लिए कांग्रेस ने विशेष रणनीति बनाई है। दो दिन पहले हैदराबाद में सीडब्ल्यूसी की बैठक हुई, जिसमें सोनिया, राहुल समेत सभी दिग्गज नेता पहुँचे थे। इस बैठक में तेलंगाना के हर विधानसभा क्षेत्र के लिए अलग अलग नेताओं को ज़िम्मेदारी दी गई थी, जिसमें Jharkhand के नेता भी शामिल हैं। बता दें, तेलंगाना में विधानसभा चुनाव इस साल के अंत में होने की संभावना है। यहाँ कांग्रेस, बीजेपी और सत्तारूढ़ बीआरएस के बीच त्रिकोणीय चुनावी मुकाबला होने के आसार हैं। इधर कांग्रेस ने इस साल नवंबर दिसंबर में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए Jharkhand सहित देश भर से अपने शीर्षस्थ नेताओं को तेलंगाना भेजने का काम शुरू कर दिया है। Ranchi में मां के साथ बाजार गई नाबालिग के साथ दुष्कर्म। Ranchi के पंडरा इलाके में मां के साथ बाजार गई नाबालिग के साथ युवक ने दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बता दें, राजधानी में फिर एक नाबालिग से दुष्कर्म की घटना सामने आई है, जहां मां के साथ बाजार गई नाबालिग के साथ युवक ने इस घटना को अंजाम दिया है। मामला पंडरा ओपी क्षेत्र का है। एक नाबालिग बेटी अपनी मां के साथ बकाया पैसे लेने बाजार गई थी। उसी दौरान नाबालिग कहीं लापता हो गई। मां ने काफ़ी खोजबीन की, लेकिन उसका कहीं कुछ पता नहीं चला। कुछ देर बाद रोती बिलखती नाबालिग अपने घर लौटी और मां से लिपट कर दहाड़ मारकर रोने लगी। ईडी नोटिस पर राजनीति, बीजेपी ने कहा क्यों लगता है डर। ईडी समन के खिलाफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई याचिका के खारिज होने के बाद Jharkhand में सियासत तेज हो गई है। सत्तारूढ़ कांग्रेस कोटे के मंत्री बादल पत्रलेख ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि वो न्यायालय के आदेश का सम्मान करते हैं और इस मामले में मुख्यमंत्री खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं। लोकतांत्रिक तरीके से जो कुछ भी न्यायालय का निर्देश आया है उसका पालन करते हुए जल्द ही आगे कदम उठाया जाएगा। इधर भाजपा विधायक सीपी सिन्हा ने प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि मुझे समझ नहीं आता है कि मुख्यमंत्री के पास इतने सलाहकार हैं, इसके बावजूद भी इस तरह का सलाह लोग देते हैं और वह सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करते हैं। ईडी को पावरफुल बनाया गया है, आखिर ईडी के समक्ष वो जाने से क्यों कतरा रहे हैं। कांग्रेस की जनसुनवाई पर बीजेपी उठा रही सवाल। जनता की समस्या को दूर करने के लिए कांग्रेस कोटे के मंत्रियों द्वारा इन दिनों कांग्रेस भवन में प्रत्येक सोमवार को जनसुनवाई की जा रही है। केंद्रीय नेतृत्व के दिशा निर्देश पर चल रही इस जनसुनवाई में अपेक्षा के अनुरूप लोगों को लाभ नहीं मिल पा रहा। हालाँकि अब तक जनसुनवाई के दौरान 200 से अधिक आवेदन प्रदेश कार्यालय को मिल चुका है, जिसमें संबंधित विभाग से इसके निष्पादन के लिए पत्र लिखा गया।
अब तक कांग्रेस कोटे के सभी चारों मंत्री जन सुनवाई कर चुके हैं और यह अनवरत जारी रखने को कहा गया है। बता दें, प्रत्येक सोमवार को हो रही जन सुनवाई को कांग्रेस कोटे के मंत्री सफल बता रहे हैं, वहीं विपक्ष इस पर तंज कस रहा है। 18 सितंबर को आयोजित जन सुनवाई को सफल बताते हुए कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि यहाँ वैसे लोग आ रहे हैं जिसको किसी न किसी कारण वह सरकारी कार्यालय में चक्कर लगाने के बावजूद काम नहीं हो पाता या मंत्री से भेंट कार्यस्ता की वजह से नहीं हो पाती थी। कुर्मियों को रेल रोको आंदोलन के लिए तंबू लगाने गए मजदूरों को पुलिस ने खदेड़ा। कुर्मी समाज के लोग आदिवासी का दर्जा मांग रहे हैं, इसके लिए कई बार आंदोलन हुए, रेल चक्का भी जाम किया गया। वार्ता के बाद आंदोलन वापस ले लिया गया। अब फिर से आंदोलन की तैयारी चल रही है। 20 सितंबर से रेल टेक्का डहर छेका यानी रेल रोको रास्ता रोको आंदोलन का ऐलान किया गया है। इसकी तैयारी में कुर्मी समाज के लोग जुट गए हैं। उनका दावा है कि गांव-गांव से हजारों कुर्मी आएंगे और रेल पटरी को जाम किया जाएगा। इसके लिए बाकायदा पंडाल बनाने की तैयारी है। दूसरी तरफ प्रशासन इस आंदोलन को हर हाल में रोकने के लिए तैयार है। खेमासुली में रेल पटरी और सड़क के आसपास पंडाल बनाने के लिए पहुंचे कुर्मी समाज के लोगों को पुलिस ने सोमवार को खदेड़ दिया है। कुर्मी समाज का कहना है कि इस बार कुर्मियों को आदिवासी यानी अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिए जाने का लिखित आश्वासन मिलने के बाद ही वो अपना आंदोलन खत्म करेंगे। Jharkhand के 925 स्कूलों में नहीं है शौचालय की सुविधा। स्वच्छता अभियान को लेकर सरकार करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां करती है। बता दें, Jharkhand के 3680 सरकारी विद्यालय में शौचालय की सुविधा नहीं है। इनमें से 925 विद्यालय ऐसे हैं जहां शौचालय है ही नहीं, जबकि सत्ताईस सौ अंठावन ऐसे विद्यालय हैं जहां शौचालय तो बनाया गया था पर यह उपयोग के लायक नहीं है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा तैयार रिपोर्ट के अनुसार राज्य के 314 विद्यालय में लड़की व 611 विद्यालय में लड़कों के लिए शौचालय नहीं है। इन विद्यालयों में शौचालय का निर्माण नहीं हो सका। वहीं ग्यारह सौ इकहत्तर विद्यालय में लड़कियों व पंद्रह सौ सत्तावन विद्यालय में लड़कों के लिए बनाया गया शौचालय उपयोग के लायक नहीं है। सड़क हादसे में पति, पत्नी व बेटी की मौत। देखते ही देखते एक छह वर्षीय बालक अनुराग की दुनिया उजड़ गई। बता दें, चंद मिनटों में ही अनुराग कुमार ने अपने माता पिता और बहन को खो दिया। इस बालक को यह भी एहसास नहीं हुआ है कि अब इसके माता पिता और छोटी बहन इस दुनिया में नहीं रहे। घटना के बाद से वह मम्मी पापा और मुन्नी कहकर रोता रहा। जानकारी के अनुसार रामगढ़ जिले के केदला लायको निवासी प्रवीण रविदास अपनी ससुराल पूरब डीहा गोला से अपनी पत्नी अनीता देवी, पुत्र अनुराग कुमार व पुत्री दिशा कुमारी को लेकर बाइक से वापस अपना घर जा रहा था, लेकिन उसे क्या पता कि काल उसका चितरपुर में इंतजार कर रहा है। जैसे ही चितरपुर मेन रोड स्थित चॉइस गारमेंट के समीप पहुंचा, वैसे ही एक अपाची बाइक से टकराने के बाद वह पत्नी और पुत्री के साथ दाईं ओर गिर गया।
गुमानी नदी में नहाने के दौरान तीन चचेरी बहनों की मौत। साहेबगंज जिला अंतर्गत बरहेट थाना क्षेत्र अंतर्गत गुमानी नदी के खैरवा घाट पर नहाने के दौरान तीन बच्चियों की डूबकर मौत हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार रांगा थाना क्षेत्र के मोदी कोला निवासी मंतासा परवीन दस वर्षीय, तालझारी थाना क्षेत्र के तालझारी निवासी सीमा खातून ग्यारह वर्षीय व बरहेट थाना क्षेत्र के खैरवा निवासी समीरन खातून बारह वर्षीय अपने परिजनों के साथ शुक्रवार को खैरवा गांव नीचे टोली निवासी रेहान अंसारी के शादी समारोह में आई हुई थी। सोमवार को जब बहुभोज कार्यक्रम चल रहा था, इसी दौरान दोपहर करीब बारह बजे वे तीनों अपने परिजनों को बिना बताए गुमानी नदी में नहाने चली गई। इसी दौरान गहरे पानी में चले जाने से एक दूसरे को बचाने के क्रम में तीनों की मौत हो गई है। सुखाड़ की समस्याओं से रूबरू हुए कृषि मंत्री बादल। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस भवन में सोमवार को जनसुनवाई हुई। कृषि मंत्री बादल ने राज्य के विभिन्न जिलों से आए लोगों की समस्याएं सुनी और उसके निराकरण के लिए पदाधिकारियों को निर्देश दिया। जन सुनवाई में सुखाड़, गाय आवंटन, गाय पालन, मत्स्य पालन, कृषि यंत्र आवंटन, कोल्ड स्टोरेज निर्माण, तालाब डीप बोरिंग, पेंशन योजना, नौकरी, सौर ऊर्जा, दाखिल खारिज, जेपीएससी मामला, कूप निर्माण, सब्जी बाजार निर्माण संबंधित मामले आए हैं। कृषि मंत्री से अपने विभागों से संबंधित मामलों पर त्वरित कार्रवाई करने का निर्देश दिया, जबकि आवेदनों पर विशेष टिप्पणी के साथ लिखित रूप से कार्रवाई के लिए संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। धन्यवाद।